दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। तो देखिए, रेलवे एएलपी और टेक्नीशियन का जो पेपर हुआ था 2019 में, तो उसका पूरा पेपर देखेंगे। जितने भी क्वेश्चन मिले हैं सारे के सारे देख लेते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से एक बात कहूँगा, जो लोग नए हैं तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, आज के सेशन में पहला क्वेश्चन है, प्रतिरोध की एसआई जो इकाई होती है वो क्या होती है? तो इसका हो जाएगा आंसर ओम। प्रतिरोध की एसआई यूनिट क्या होती है? ओम। अगला क्वेश्चन है, रैनबियर के नोड्स सूक्ष्म रिक्त स्थान होते हैं जो, यहाँ देखिए क्या भरा जाएगा, में पाया जाता है। किस में पाया जाता है? ऑप्शन फोर, माइलिनीकृत एक्सोन में पाया जाता है। नेक्स्ट है, इनमें से कौन सा एक सेप्रोट्रोफ है? तो इसका हो जाएगा ऑप्शन एक, सेप्रोट्रोफ ट्रोप कौन है? कुकुरमुत्ता। नेक्स्ट है, संवेग को किसके गुणनफल के रूप में व्यक्त किया जाता है? तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा तीसरा, द्रव्यमान और वेग। नेक्स्ट है, सर्च लाइट का जो परावर्तक होता है वो कौन सा है? तो सर्च लाइट का जो परावर्तक होता है वो होता है अवतल दर्पण। क्या होता है? अवतल दर्पण होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक परमाणु में न्यूट्रॉनों की संख्या किसके बराबर होती है? तो एक परमाणु में न्यूट्रॉनों की संख्या किसके बराबर होती है? द्रव्यमान संख्या माइनस परमाणुओं की संख्या। ओके, तो ऑप्शन थ्री, द्रव्यमान संख्या माइनस परमाणुओं की संख्या कहलाती है। नेक्स्ट है, ऑक्टेव्स वर्गीकरण के न्यूलैंड्स लॉ में निम्नलिखित में से कौन सा अंतिम तत्व है? तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन फोर, थोरियम। कौन सा है? थोरियम। अगला, उस धातु का नाम बताएं जिसे आसानी से चाकू से काटा जा सकता है। तो वो धातु आपकी कौन सी होगी जिसको आसानी से चाकू से काट सकते हैं? तो वो हो जाएगी सोडियम। सोडियम का प्रतीक क्या होता है? एन ए। इसका परमाणु क्रमांक कितना होता है? ग्यारह। अगला है, निम्नलिखित में से किस अभिक्रिया द्वारा उच्च प्रतिक्रिया वाली धातुओं का निष्कासन होता है? इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा थ्री वाला, इलेक्ट्रोलिसिस। नेक्स्ट है, जब एक परिपथ में कई प्रतिरोध श्रृंखला में जुड़े हुए होते हैं तो करंट का मान क्या होगा? करंट का जो मान होता है वो एक ही रहता है। क्या रहता है? एक ही रहता है।
अगला है एन एच फोर का होल ट्वाइस एस ओ फोर के एक अणु में कितने परमाणु होते हैं? तो ऑप्शन एक, पंद्रह परमाणु होते हैं टोटल। कितने होते हैं? पंद्रह। अगला है मेंडलीफ की आवर्त सारणी में तत्वों के गुणों को उनके, यहाँ क्या भरेंगे, का आवधिक स्वभाव माना जाता है। तो ऑप्शन एक, परमाणु द्रव्यमान, एटॉमिक मास। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा अम्ल लाल चींटियों में उपस्थित होता है? तो ये होता है option two, formic acid. Formic acid या कह सकते हैं फॉर्मिक अम्ल, ये होता है उपस्थित। अगला है नकारात्मक त्वरण निम्न में से किसकी दिशा, किसकी के दिशा के विपरीत होता है? तो इसका हो जाएगा थ्री वाला वेग, या कह सकते हैं वेलोसिटी के विपरीत होता है। नेक्स्ट है पीर पंजाल रेलवे सुरंग में स्थित है, तो कहाँ पर स्थित है? तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन एक, जम्मू कश्मीर में स्थित है। अगला है पानी को ब्लीचिंग पाउडर में मिलाने पर कौन सी गैस निकलती है? तो ब्लीचिंग पाउडर में मिलाएंगे तो ये क्लोरीन गैस निकलेगी, सी एल। क्लोरीन का परमाणु क्रमांक कितना होता है? सत्रह। अगला है थायरॉक्सिन के संश्लेषण के लिए निम्नलिखित में से क्या आवश्यक है? तो ऑप्शन थ्री आयोडीन आवश्यक होता है। क्या आवश्यक होता है? आयोडीन। एक पौधे के तने या जड़ का घेरा किस कारण से बढ़ता है? तो लेटरल मेरिस्टेम। अगला है निम्नलिखित में से कौन बढ़ते भ्रूण के लिए पोषक ऊतक का कार्य करता है? तो देखिए इसका हो जाएगा ऑप्शन फोर एंडोस्पर्म। नेक्स्ट है जीएसटी लागू करने वाला देश जो है, पहला देश कौन सा था? तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा फ्रांस था। कौन था? फ्रांस। कौन से भारतीय मुख्यमंत्री के पिता महाराजा थे? तो ऑप्शन टू हो जाएगा अमरिंदर सिंह। कौन थे? अमरिंदर सिंह। अगला है धातुएं अम्लों के साथ अभिक्रिया द्वारा उत्पन्न करती हैं। तो धातुएं जो होती हैं वो अम्लों के साथ क्या-क्या उत्पन्न करती हैं? लवण व हाइड्रोजन, या कह सकते हैं ए साल्ट एंड हाइड्रोजन।
2016 में ओलंपिक खेल कौन से शहर में आयोजित हुए थे? तो इसका आंसर हो जाएगा option three, Rio de Janeiro Janeiro. Next है, निम्नलिखित में से कौन सी धातु कैरोसीन तेल में संग्रहित होती है? तो कैरोसीन तेल में संग्रहित होने वाली धातु कौन सी हो जाएगी? सोडियम। क्या हो जाएगी? सोडियम। निम्नलिखित गैसों में से कौन सी गैस बायोगैस संयंत्र में उत्पन्न नहीं होती? तो कार्बन मोनोऑक्साइड सीओ। बाकी के तीन उत्पन्न होती हैं H two S, hydrogen sulphide, C O two carbon dioxide, C H four methane. युद्ध के मैदान में हमेशा रहते हैं, क्या रहते हैं? तीर रहते हैं। क्लोरीन गैस का उपयोग निम्न में से किसके निर्माण में किया जाता है? तो देखिए ब्लीचिंग पाउडर के निर्माण में क्लोरीन गैस का यूज किया जाता है, ब्लीचिंग पाउडर। ओके, नेक्स्ट है, दादा साहब फाल्के पुरस्कार किस क्षेत्र में महत्वपूर्ण सार्वजनिक उपलब्धि के लिए दिया जाता है? तो इसका हो जाएगा फिल्म। क्या हो जाएगा? फिल्म के क्षेत्र में। निम्नलिखित में से कौन सा प्रकृति में कभी अकेले नहीं होता है? तो ऑप्शन थ्री बल। नेक्स्ट है, एक कंडक्टर का प्रतिरोध किसके व्युत्क्रमानुपाती होता है? तो अनुप्रस्थ भाग का क्षेत्रफल, एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन। क्या हो जाएगा? एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन। एक कंडक्टर का प्रतिरोध मैंने आपको बता दिया अभी। अगला है मध्य प्रदेश का संबंध हीरे से ठीक वैसा ही है जैसा कि कर्नाटक का संबंध है। कर्नाटक का संबंध देखिए किससे है? देखिए हीरे का संबंध किससे है? मध्य प्रदेश में, मतलब एमपी में हीरे का उत्पादन होता है, डायमंड का। तो गोल्ड का संबंध किससे होगा? कर्नाटक से। तो ऑप्शन थ्री सोना। यदि शामिल हो तो और भी अधिक विविधता उत्पन्न हो जाएगी। तो ऑप्शन एक लैंगिक प्रजनन। ओके, तो गाइज आज के इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को भी सब्सक्राइब करें। आने वाले वीडियो में हम लोग और भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट देखने वाले हैं जो कि आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट होंगे। Thank you, धन्यवाद। आपका दिन शुभ रहे।